Bearings का मेरा एक टाइप होता है सिलेंड्रिकल रोलर्स Bearing, जिसको NU सीरीज का Bearing भी कहते हैं। NU सीरीज का कोई अगर एग्जांपल लेता हूं, NU 305 या फिर NU 2305, दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या एक Bearing की जगह दूसरा Bearing लग सकता है, पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में। तो वीडियो बना रही है अंत तक। दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical shadab sir में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए कोई एग्जांपल लिया मैंने NU 305 का Bearing है और ये मेरा NU 2305 का Bearing है। NU सीरीज में जब भी कोई डिजिट होगी या तो तीन नंबर्स होंगे या फिर चार नंबर्स होंगे, जैसा इन Bearings में दिया है। और ये आता है मेरा सिलेंड्रिकल रोलर्स Bearing. तो ये दोनों ही सिलेंड्रिकल रोलर्स Bearing होते हैं। ये NU 305 का Bearing और NU 2305 का Bearing, इनकी आईडी ओडी सेम होती है, लेकिन जो इनकी विड्थ होगी, जो चौड़ाई होगी, वो सेम नहीं होगी। क्या होता है कि अगर मेरा इंडस्ट्री में NU तीन तेईस जीरो पांच का Bearing कहीं पर लगा है और वो ब्रेक हो गया, टूट गया, तो मैं उसकी जगह पर क्या NU 305 का Bearing लगा सकता हूं या नहीं लगा सकता? कंफ्यूजन ये सबसे बड़ा होता है। अगर हमें NU 305 का Bearing इजीली मिल गया है तो क्या वो फिटिंग हो सकता है उस टाइम पर, तो ये फिटिंग हो सकता है। तो यहां पर देखेंगे इस NU 305 की मेरी आईडी होती है 25 एम एम और ओडी हो जाएगी इसका ऑटो डायामीटर बासठ एम एम और इसकी विड्थ हो जाएगी 17 एम एम। और इसी तरह NU तेईस पांच के Bearing में जो होता है 25 एम एम आईडी, ओडी बासठ एम एम और इसकी विड्थ हो जाएगी हमारी 24 एम एम। यानी कि सिर्फ चौड़ाई का डिफरेंस आ रहा है, बाकी दोनों आईडी और ओडी सेम होती है, सिर्फ चौड़ाई का फर्क है। तो NU अगर तेईस पांच का Bearing कहीं पर लगा है तो उसकी चौड़ाई जो 24 एम एम है तो वो 24 एम एम पूरी पूरी लेगी। लेकिन यहां पर अगर मैं NU 305 का Bearing फिट कर रहा हूं तो यहां पर 17 एम एम आ रही है। तो इसमें क्या होगा कि जितना इसमें चौड़ाई का डिफरेंस है, यानी कि 24 में से 17 अगर हम घटा देंगे, पर 24 माइनस 17 करेंगे ये 7 एम एम आएगा। यानी कि 7 एम एम का कोई एक रिंग उसी Bearings के टाइप का हम कोई रिंग ब्रास का, गन मेटल का कोई सा भी ले लीजिए, वो हम उसमें डाल सकते हैं और वो फिक्स हो जाएगा। देखिए ये 7 एम एम का रिंग जहां पर Bearing लगा है उस Bearing के बराबर में फिक्स हो जाएगा, तो क्या उसकी चौड़ाई घट जाएगी। जो मूवेबल पार्ट होगा वो सिर्फ Bearing का होगा। उससे डिफरेंस क्या होगा कि जो Bearing की लाइफ है वो कम हो जाएगी। ये रियलिटी है कि Bearing की लाइफ कम हो जाएगी, क्योंकि इस Bearing की लाइफ ज्यादा मिलेगी, इसकी कम मिलेगी, क्योंकि इसकी चौड़ाई कम हो जाती है। तो जो उसका कैरिंग लोड है वो सिर्फ उतने पार्ट पर आता है, यानी कि 17 एम एम के पार्ट पर आ रहा है और यहां पर 24 एम एम पर आ रहा है। तो क्या होगा, हो सकता है, गारंटी नहीं है कि इसकी लाइफ कम ही होगी, हो सकता है कि कम हो जाए, लेकिन Bearing चलेगा, ये गारंटी है। तो छोटा सा देखिए, इसको अगर मैं Bearing मान लेता हूं तो ये Bearing की आईडी हो जाती है 25 और ये इसकी ओडी हो जाती है बासठ एम एम और जो इसकी ये चौड़ाई है ये 24 एम एम है इस वाले Bearings में, लेकिन यहाँ पर 17 हो रही है। तो इसका एक पार्ट, एक हिस्सा अगर मैंने यहाँ से हटा लिया, यानी कि ये चौड़ाई कम हो गई, तो जो Bearing का लोड है पार्ट पर, यानी कि 17 एम एम पार्ट पर आ जाता है, तो मतलब यह है कि एट ए टाइम अगर bearing NU तीन तेईस पांच का bearing हमारा ब्रेक हो जा रहा है और उसकी जगह पर हम NU305 का bearing लगा देते हैं तो वो प्रॉपर काम करेगा, ये गारंटी है, प्रैक्टिकली है, आप कर कर देख सकते हैं। तो इसी तरह किसी भी नंबर्स में ले सकते हैं। ये मैंने पांच के नंबर का bearing लिया, आप छह सात आठ कोई भी नंबर ले सकते हैं NU की सीरीज में। यानी कि चार डिजिट की अगर सीरीज होगी तो उसमें तीन डिजिट वाली सीरीज का bearing हम NU टाइप का लगा सकते हैं, ये पक्की बात है और वो गारंटी से चलेगा भी, आप प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं। तो वीडियो में आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट फिर मिलेंगे। तब तक के लिए।